नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राहुल यादव और आप सभी का स्वागत है INVEST right की एक नई वीडियो में। आशा करता हूं आप सभी लोग कुशल मंगल होंगे। देखिए, आप लोगों के द्वारा चैनल पर भी और साथ ही साथ इंस्टाग्राम पर भी काफ़ी सारे कमेंट्स मुझे भेजे जा रहे हैं। तो आज की वीडियो में कुछ कमेंट्स मैंने पिक किए हैं, कुछ कमेंट्स मैंने यूट्यूब से लिए हैं जो यूट्यूब पर मुझे कमेंट्स किए जा रहे हैं आप लोगों के द्वारा, और कुछ कमेंट्स इंस्टाग्राम पर भी आए हैं। तो दोनों में से कुछ मैंने कमेंट्स यहाँ पाँच या छः कमेंट्स मैंने रखे हैं। इन कमेंट्स पर हम लोग थोड़ा सा डिस्कशन आज की वीडियो में करेंगे, क्योंकि देखिए जब हम ये वीडियोस देखते हैं, इन्वेस्टमेंट करने की प्लानिंग करते हैं, तो कंफ्यूजन हमारे मन में काफ़ी क्रिएट हो जाते हैं। तो इस तरह की वीडियो को देखने के बाद काफ़ी हद तक आपके कंफ्यूजन दूर हो सकते हैं, और वीडियो को देखने के बाद भी कंफ्यूजन दूर ना हो तो आप लोग भी कमेंट मुझे कर सकते हैं। देखिए, इंस्टाग्राम पर भी आप चाहें तो मुझे फॉलो कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वहाँ भी आप चाहें तो मुझसे बात कर सकते हैं मैसेज के थ्रू, या अगर कोई आपका ऐसा कोई कंफ्यूजन है तो उस पर मैं वीडियो भी बना दूंगा, क्योंकि काफ़ी हद तक अब मैं जल्दी जल्दी जो भी लोगों के कंफ्यूजन है उस पर मैं वीडियो बनाता जा रहा हूँ। तो वीडियो है आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव, बहुत ही ध्यान से देखिएगा और समझिएगा, क्योंकि यहाँ की एक चीज़ मैं आप सभी को समझाऊंगा बिल्कुल सिंपल भाषा में। आइए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहला जो कमेंट है वो रविकांत जी का कमेंट है, sir please guide me bank wise portfolio two to three banks in a portfolio bank wise. देखिए, बैंक वाइज पोर्टफोलियो का सर ने कमेंट किया है। देखिए, ऐसा ज़रूरी नहीं है कि हम बैंक के ही mutual fund लेंगे तो हमें ज़्यादा अच्छे रिटर्न्स मिलेंगे। बैंक के mutual funds भी अच्छे हैं, लेकिन सिर्फ बैंक का नाम देखकर या लोगो देखकर हम ये डिसाइड नहीं कर सकते कि इस mutual fund की परफॉर्मेंस कैसी होगी। पोर्टफोलियो बनाने के लिए हमेशा हमें इस चीज़ पर फोकस करना चाहिए कि फंड की परफॉर्मेंस कैसी है, फंड के होल्डिंग्स कैसी है, फंड्स के रिटर्न्स कैसे हैं। ये सब चीज़ें देखने के बाद हम एक अच्छा mutual fund अपने लिए सिलेक्ट कर सकते हैं। लेकिन सिर्फ ये सोच लेना कि ये एसबीआई का mutual fund है या आईसीआईसीआई का mutual fund है या एचडीएफसी का mutual fund है तो ये अच्छा होगा, ये मेरे को लगता है कि ठीक नहीं है। देखिए, ऐसा नहीं है कि एचडीएफसी के फंड्स अच्छे नहीं है, आईसीआईसीआई के अच्छे नहीं है, आप चूज़ कर सकते हैं। लेकिन मेरे कहने का मतलब सिर्फ इतना है कि किसी भी mutual fund का लोगो आपको ये नहीं बता सकता कि इसकी परफॉर्मेंस कैसी है। थोड़ा ध्यान से समझिएगा। अगर फंड की परफॉर्मेंस देखनी है, सही पोर्टफोलियो अपने लिए बनाना है, देखिए large cap, mid cap, small cap सभी को अपने पोर्टफोलियो में शामिल कीजिए और हर एक कैटेगरी से अच्छा mutual fund अपने रिस्क टॉलरेंस को देखते हुए आप चूज़ करेंगे तो आपके लिए ज़्यादा बेहतर रहेगा। सिर्फ बैंक के लोगों पर डिपेंड हो जाना मेरे हिसाब से ठीक नहीं रहेगा। देखिए, बाकी अगर आप एक पोर्टफोलियो चाहते हैं, आप मुझे अपना इन्वेस्टमेंट बताइएगा कि आपको कितने रुपए महीने का निवेश करना है, तब एक अच्छा पोर्टफोलियो हम आपके लिए यहाँ ज़रूर बना कर देंगे सर। ठीक है, आगे बढ़ते हैं।
अगला कमेंट है, सर मैं तीन लाख रुपए लमसम करना चाहता हूँ आठ या दस साल के लिए, mutual fund में करें या etf में करें, किसमें करें, सुझाव भी दीजिएगा। देखिए सर, थोड़ा सा मैं आपको डिफरेंस बता देता हूं। पहले तो etf क्या है और mutual fund क्या है। देखिए, अगर आपको etf में निवेश करना है, अब etf क्या है, etf आपको एक, आप ऐसे समझ लीजिए, आपको एक बकेट मिल जाएगी जिसमें बहुत सारे स्टॉक्स होंगे। जैसे कि आप निफ्टी फिफ्टी को रख सकते हैं, नेक्स्ट फिफ्टी को रख सकते हैं। ये आपको स्टॉक्स मिल जाएंगे कि स्टॉक्स का एक बकेट आपको मिल जाएगा जिसमें कि आप उस स्टॉक मतलब उस बकेट को खरीदेंगे तो सभी स्टॉक्स में आपका पैसा निवेश हो जाएगा, ठीक है। लेकिन etf में निवेश करने के लिए आपके पास डीमैट अकाउंट होना बहुत ज़रूरी है, उसके बिना आप निवेश नहीं कर पाएंगे। एक चीज़ और है, etf में डीमैट अकाउंट होना चाहिए। दूसरी बात देखिए, जब आप अपने फंड को etf को शेयर करना, आप बेचना चाहेंगे, सेल करना चाहेंगे, तब उसके लिए बायर भी होना चाहिए, तभी आप उसको सेल कर सकते हैं। वहीं अगर आप mutual fund में निवेश कर रहे हैं तो आप सीधा अपने जो फंड्स है, जो यूनिट्स है, उनको आप सेल कर सकते हैं। एएमसी आपको पैसा देगी, एएमसी की वहाँ थोड़ी जिम्मेदारी बनती है। तो लिक्विडिटी को देखकर लगता है कि हाँ, mutual fund एक अच्छा ऑप्शन आपके लिए हो सकता है। थोड़ा सा आप एक चीज़ और देखिएगा, etf में अगर आपको अच्छे रिटर्न्स बनाने हैं, देखिए mutual fund से भी ज़्यादा रिटर्न्स आप etf में बना सकते हैं, बिल्कुल बना सकते हैं, लेकिन etf में आपको थोड़ा सा मार्केट पर नज़र रखनी होगी। etf में आप जो भी आपको बाय या सेल करना है वो आपको मार्केट टाइम में ही करना होगा, उसके बाद आप नहीं कर सकते। Mutual fund में आप कभी भी परचेज और सेल कर सकते हैं, क्योंकि एनएवी वहाँ पर डे एंड के बाद ही मिलती है। तो थोड़ा सा आप अगर बेसिक थोड़ा सा समझे, अगर आपको थोड़ा कंफ्यूजिंग लग रहा है, देखिए बिल्कुल अगर और सिंपल वे में आपको सम-, समझाऊं मैं, अगर आप etf में निवेश करते हैं तो आपको थोड़ा सा मार्केट को वॉच करना होगा, क्योंकि आप एक तरह से आप स्टॉक्स में ही पैसे को निवेश कर रहे हैं। बस आपको स्टॉक्स की एक बकेट बनाकर दे दी गई है कि आपके इतने सारे स्टॉक्स हमने एक साथ आपको दे दिए हैं, ठीक है। अगर आप mutual fund में निवेश कर रहे हैं तो ये काम आपके लिए आपका फंड मैनेजर करता है, क्योंकि वहाँ फंड मैनेजर होते हैं। etf में कोई फंड मैनेजर आपको नहीं मिलेंगे, आपको खुद ही थोड़ा सा यहाँ ध्यान रखना होगा कि मार्केट के अप एंड डाउन्स के हिसाब से मुझे कब इसको खरीदना चाहिए और कब इसको बेचना चाहिए। तो अगर आप थोड़ा सा मार्केट की टेंशन ले सकते हैं कि अप एंड डाउन्स को देख सकते हैं, थोड़ी नज़र रख सकते हैं, तो आप etf में निवेश कीजिए, आप ज़्यादा रिटर्न्स बना सकते हैं। लेकिन अगर आप बिल्कुल टेंशन फ्री इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो आप mutual fund में निवेश कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ फंड मैनेजर आपके पैसे को मैनेज करेंगे। बाकी फंड्स की बात रही, इस पर हम लोग डिस्कशन करेंगे, इसके लिए आप मुझे थोड़ा अलग से कमेंट कीजिएगा। बाकी देखिए, लमसम आप कह रहे हैं दस साल के लिए आप क्या कर सकते हैं, थोड़ा सा मैं आपको बता देता हूँ, थोड़ा आइडिया दे देता हूँ मैं आपको। तीन लाख का लमसम है आपका, आपके जो ड्यूरेशन है वो आठ से दस साल है।
आप इसमें क्या कीजिएगा, आप इसमें थोड़ा सा पैसा आप इंडेक्स फंड में ज़रूर रखिएगा, क्योंकि इंडेक्स फंड हमारा जो ओवरऑल पोर्टफोलियो होगा उसको स्टेबिलिटी देगा। लेकिन रिटर्न्स को बूस्ट करने के लिए आप थोड़ा सा इसमें मिड कैप और स्मॉल कैप को भी शामिल कर लीजिएगा। इस तरह से आप एक बैलेंस पोर्टफोलियो बनाकर लमसम कीजिएगा कि कुछ पैसा आपका लार्ज कैप में जाए, कुछ पैसा आपका मिड कैप में जाए और कुछ पैसा आपका स्मॉल कैप में जाए। एक अच्छा पोर्टफोलियो बनाकर लमसम कीजिएगा, 10 साल में आपको अच्छे रिटर्न्स mutual fund से भी मिल जाएंगे। ठीक है सर, आगे बढ़ते हैं। कुछ भी कंफ्यूजिंग लगे, ऐसा लगे कि मैंने कुछ जल्दबाजी में आपको बता दिया है तो दोबारा कमेंट कर दीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, बल्कि अब एक जल्दी ही मैं एक सीरीज़ स्टार्ट करने वाला हूं जिसमें मैं सिर्फ एक या दो कमेंट ही पिक करूंगा और उनको पूरी क्लैरिटी के साथ आप लोगों के साथ मैं डिस्कस किया करूंगा। उसके लिए अलग से एक मैं वीडियो बनाया करूंगा। ठीक है, अगला कमेंट, सर प्लीज़ बताएं मेरा S B I P S U में एस I P चल रहा है एक हज़ार, टारगेट दस साल का है, बहुत अच्छी बात है सर। एक साल हुआ है, नेगेटिव जा रहा है, क्या मैं बना रहूं या फिर मैं कंटिन्यू करूं? देखिए सर, अगर अभी नेगेटिव रिटर्न्स मिल रहे हैं तो एग्जिट करने का तो कोई मतलब बनता ही नहीं है। अगर आप निकल जाएंगे तो आप कहीं ना कहीं नुकसान लेकर निकलेंगे, तो उसकी तो बात मैं कभी करता ही नहीं हूँ कि आप यहाँ से नुकसान लेकर निकले, क्योंकि एसबीआई का जो पीएसयू फंड है ऐसा फंड नहीं है जो आपको रिटर्न्स बनाकर नहीं दे सकता। फंड में पोटेंशियल है आपको अच्छे रिटर्न्स बनाकर देने की, बस आपको यहाँ थोड़ा सा धैर्य रखना होगा। देखिए, अगर मैं नेगेटिव रिटर्न्स की बात करूं, मार्केट में जो गिरावट आई है, जो करेक्शंस अभी आए हैं, काफ़ी सारे mutual funds ने नेगेटिव रिटर्न्स दिए हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आप पैसा यहाँ से निकाल के वहाँ डालें, कभी वहाँ से निकाल के वहाँ डालें, नहीं, आपको यहाँ बने रहना पड़ेगा। जितने लंबे टाइम बने रहेंगे आपके जो नेगेटिव रिटर्न्स है वो पॉजिटिव हो जाएंगे। तो इस तरह से मार्केट में उतार चढ़ाव हमेशा चलेगा। आपने फंड सिलेक्शन कर लिया है, आप इसमें बने रहिए। थोड़ा सा मैं आपको S B I P S U fund की परफॉर्मेंस दिखा देता हूँ। रिटर्न्स गिरे हैं बिल्कुल, पिछले एक महीने में माइनस का 1.3 परसेंट हमने देखा है, पिछले तीन महीने में माइनस के 4.1 भी देखे हैं, बिल्कुल नेगेटिव रिटर्न्स हैं। लेकिन आप एक चीज़ देखिए, पिछले पाँच साल में 26 परसेंट के जो रिटर्न्स हैं वो भी S B I P S U ने ही अपने इन्वेस्टर्स को दिए हैं। ऐसा नहीं है सिर्फ नेगेटिव हैं, पॉजिटिव भी हैं। पिछले तीन साल में चौंतीस भी हैं, तो पाँच साल में छब्बीस भी हैं। तो ये जो रिटर्न्स आए हैं ये भी इसी फंड ने बनाकर दिए हैं, इसलिए थोड़ा सा धैर्य बनाकर रखिए। जब पैसा नेगेटिव जा रहा है तब तो बिल्कुल भी आपको यहाँ से निकलना नहीं है, यहाँ आपको बने रहना है। होल्डिंग्स देखिए, मेन चीज़ होल्डिंग्स है कि पैसा निवेश कहाँ हो रहा है, इसको आप समझ लेंगे ना तो आपकी जो घबराहट है वो काफ़ी हद तक दूर हो जाएगी। देखिए, आपकी जो एक हज़ार की एसआईपी है वो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में भी आपका पैसा जा रहा है, पावर ग्रिड कॉर्पोरेशन में भी जा रहा है, गेल में भी जा रहा है, भारत पेट्रोलियम में भी जा रहा है, भारत इलेक्ट्रॉनिक्स में जा रहा है, एनटीपीसी में जा रहा है, एनएमडीसी में जा रहा है, बैंक ऑफ बड़ौदा में जा रहा है। कितने बढ़िया बढ़िया कंपनियों में आपका पैसा जा रहा है, तो घबराने की ज़रूरत नहीं है। देखिए, पीएसयू फंड है, ये जो पब्लिक सेक्टर की कंपनियां होती हैं इन्हीं में आपके पैसे को ये निवेश करता है। तो गवर्नमेंट कंपनियां हैं, इतनी जल्दी कहीं नहीं जाएंगी, आप थोड़ा सा बने रहिए फंड में, आपको अच्छे टाइम, जो लॉन्ग टाइम में आपको रिटर्न्स जो हैं वो भी काफ़ी अच्छे यहाँ से मिल सकते हैं। ठीक है सर, आगे बढ़ते हैं।
अगला कमेंट, ये इंस्टाग्राम पर कमेंट आया था, मतलब इनका मैसेज आया था, डीएसपी स्मॉल कैप में इन्वेस्ट कर रहा हूँ एक हज़ार per month for next fifteen years, please बताओ कि ठीक है या फंड इसको बंद करके कोई और ले लूँ। बिल्कुल नहीं सर, फंड आपको बंद करने के लिए तो देखिए मैं कभी भी नहीं कहता हूँ। मैं हमेशा एक बात कहता हूँ, जब आप इन्वेस्टमेंट स्टार्ट करें तब आप फंड का जो सिलेक्शन है ना वो बहुत सोच समझ कर करें, क्योंकि जब आपने एक बार इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कर दिया तो आप उसको कंटिन्यू रखिए। लेकिन आपने एक साल दो साल चलाकर बार बार स्विच करेंगे ना तो वो उतना अच्छा नहीं रहेगा। आपको देखिए कंपाउंडिंग वाला भी बेनिफिट यहाँ लेना है, लॉन्ग टाइम तक आपको इन्वेस्टमेंट करना है, तो आपको फंड सिलेक्शन स्टार्टिंग में ही ना बहुत सोच समझ कर आपको करना है। अब देखिए डीएसपी का जो स्मॉल कैप है, ऐसा नहीं है कि फंड की परफॉर्मेंस अच्छी नहीं है, लेकिन लोगों को कई बार लगता है कि यार मैंने डीएसपी का स्मॉल कैप ले लिया, उधर मैं देखूं तो एचडीएफसी का स्मॉल कैप, निपॉन का स्मॉल कैप है, क्वांट का स्मॉल कैप है, उनके रिटर्न्स तो मुझसे अच्छे आ रहे हैं, टाटा का स्मॉल कैप है, मुझसे अच्छे रिटर्न्स दे रहा है, तो क्या मैं भी निकाल कर पैसे वहाँ लगा दूँ? लेकिन ऐसा नहीं है कि उन्हीं फंड्स की परफॉर्मेंस हमेशा अच्छी चलेगी, क्योंकि यहाँ फंड मैनेजर जैसे उन फंड्स में काम कर रहे हैं, आपके डीएसपी स्मॉल कैप में भी काम कर रहे हैं, वो भी चाहते हैं कि मेरे जो इन्वेस्टर हैं उनको भी रिटर्न्स अच्छे मिले, क्योंकि देखिए उनकी भी जॉब है, अगर वो रिटर्न्स आपको अच्छे बनाकर नहीं देंगे उनकी भी जॉब पर खतरा है। क्योंकि अगर डीएसपी स्मॉल कैप के रिटर्न्स नहीं आएंगे तो लोग इन्वेस्ट ही नहीं करेंगे, लोग इन्वेस्ट ही नहीं करेंगे तो फिर फंड चलेगा कैसे? इसीलिए यहाँ फंड मैनेजर की जिम्मेदारी है वो रिटर्न्स आपको अच्छे देंगे। थोड़ा बहुत उन्नीस बीस तो हमेशा चलेगा, कभी किसी mutual fund के रिटर्न्स अच्छे आएंगे, कभी किसी के आएंगे। ज़रूरत है लॉन्ग टाइम के लिए बने रहने की। और अच्छी बात यह कि जो आपका टारगेट है वो पंद्रह साल का है, और स्मॉल कैप के लिए बिल्कुल आपको दस से पंद्रह साल का टारगेट आप लेकर चलेंगे, अच्छे रिटर्न्स आपको यहाँ से मिलेंगे। देखिए पिछले एक महीने में माइनस वन परसेंट गया है, ये इसके बेंचमार्क के रिटर्न्स हैं। एक महीने दो महीने को छोड़ देते हैं क्योंकि सभी में मैक्सिमम फंड्स में हमें रिटर्न्स नेगेटिव मिले हैं। पिछले एक साल में देखिए 36.9 है बेंचमार्क के रिटर्न्स, 40.7 है। यहाँ बेंचमार्क से कम रिटर्न्स इस फंड ने बनाए हैं, ठीक है। लेकिन पिछले तीन साल में इसके जो रिटर्न्स हैं वो बेंचमार्क से अच्छे रहे हैं। पिछले पाँच साल में भी जो रिटर्न्स हैं वो बेंचमार्क से अच्छे रहे हैं। पिछले पाँच साल में इकतीस परसेंट के रिटर्न्स हैं, तो ऐसा नहीं है कि रिटर्न्स कम है, रिटर्न्स ठीक ठाक यहाँ चल रहे हैं, तो आपको मेरे हिसाब से बने रहना चाहिए। इक्विटी में 94 परसेंट का निवेश है, स्मॉल कैप में ही 91 है। ये थोड़ा सा है कि स्मॉल कैप में बहुत ज़्यादा निवेश ये mutual fund कर रहा है, यानी कि आपका पैसा मैक्सिमम रिस्क में निवेश किया जा रहा है। मैक्सिमम रिस्क में निवेश करने के देखिए दो बातें होती हैं, या तो आपको रिटर्न्स बहुत अच्छे मिलेंगे या तो आपको रिस्क बहुत ज़्यादा मिलेगा। लेकिन आपका जो निवेश है, अच्छी बात यह है कि लंबे समय के लिए है, तो यहाँ आपको जो रिटर्न्स हैं उनकी उम्मीद ज़्यादा है कि आपको अच्छे मिलेंगे, ठीक है।
होल्डिंग्स देख लीजिए, ये कुछ होल्डिंग्स हैं, एस क्लर्क सर्विसेज है, वेलपन, मतलब आपको छोटी ही कंपनियां ज़्यादा मिलेंगी। सुपरजीत इंजीनियरिंग है, डोडला डेयरी है, टेक्नो इलेक्ट्रिक करके है, एल टी फूड्स लिमिटेड है, मतलब आपको छोटी कंपनियों में ही होल्डिंग्स यहाँ ज़्यादा देखने को मिलने वाली है। ठीक है, अगले कमेंट पर बात करते हैं। अगला कमेंट, सर पंद्रह हज़ार की मंथली एसआईपी पंद्रह साल के लिए स्टार्ट करनी हो तो कौन से फंड में निवेश किया जा सकता है? अच्छा सवाल है सर। देखिए यहाँ मोस्टली आपने वीडियोस में देखा भी होगा, एक थंब रूल यहाँ काम करता है, पंद्रह पंद्रह और पंद्रह, और ये क्या बन जाता है, ये बन जाता है एक, ये बन जाता है एक करोड़। करोड़पति बनने के लिए इस थंब रूल को लोग बहुत अपनाते हैं। पंद्रह साल के लिए निवेश, पंद्रह हज़ार रुपये महीना और पंद्रह परसेंट के एक्सपेक्टेड रिटर्न्स आपको करोड़पति बना सकते हैं। और जो पंद्रह परसेंट के एक्सपेक्टेड रिटर्न्स हैं, इसको बनाना बड़ा मुश्किल काम नहीं है। अगर आपका पोर्टफोलियो बैलेंस है, सही है, तो पंद्रह परसेंट के रिटर्न्स हमने देखा है नॉर्मली हमें मिल भी जाते हैं। लेकिन रिटर्न्स की तो गारंटी नहीं कह सकते क्योंकि mutual fund है। उम्मीद हम कर सकते हैं कि हाँ पंद्रह हज़ार का निवेश अगर हमें पंद्रह परसेंट के रिटर्न्स दे दे तो पंद्रह साल में एक करोड़ बना देगा। बात करें अगर आपके पोर्टफोलियो पर, पंद्रह हज़ार की आपको मंथली जो एसआईपी करनी है, क्योंकि ड्यूरेशन हमारे पास बहुत अच्छी है, तो स्मॉल कैप में आप अच्छा खासा निवेश यहाँ कर सकते हैं। कितना कर सकते हैं? फोर्टी परसेंट के आसपास आप स्मॉल कैप को ईजिली रख सकते हैं। बहुत ज़्यादा नहीं है फोर्टी परसेंट, और आपको रखना भी चाहिए। स्मॉल कैप में हो जाएगा आपका, आप यहाँ पर फ्लेक्सी कैप कैटेगरी को रख सकते हैं। फ्लेक्सी कैप में ऐसा फंड रखिएगा जिसमें लार्ज कैप में एलोकेशन ठीक ठाक मिले, बाकी आप मिड कैप रखिए। इस तरह से आप दो दो फंड भी रखेंगे ना तो आप यहाँ पर एक अच्छा पोर्टफोलियो अपने लिए बना लेंगे। पंद्रह साल की ड्यूरेशन है, स्मॉल कैप रखा, फ्लेक्सी कैप रखा, आपने मिड कैप रखा। अगर आप चाहें तो एक आप यहाँ थीमेटिक भी रख सकते हैं। इस तरह से आप एक प्रॉपर अपने लिए पोर्टफोलियो बनाकर यहाँ पर पंद्रह परसेंट के रिटर्न्स जनरेट कर पाएंगे। हो सकता है कि आप उससे ज़्यादा भी जनरेट कर लें, क्योंकि नॉर्मली जो फंड्स मैंने आपको बताए हैं सभी के रिटर्न्स पंद्रह परसेंट से ज़्यादा मिलेंगे। कैटेगरी जो मैंने आपको बताई, जैसे कि फ्लेक्सी कैप है, H D F C flexi cap है, पराग पारिख फ्लेक्सी कैप है, इनके रिटर्न्स आप देखेंगे सोलह सत्रह परसेंट से ज़्यादा है। मिड कैप में आप मोतीलाल ओसवाल मिड कैप को रख सकते हैं, H D F C mid cap को रख सकते हैं, आप और भी है क्वांट मिड कैप को रख सकते हैं, इनके रिटर्न्स बीस परसेंट के आसपास हैं। थीमेटिक है, थीमेटिक में आप काफ़ी सारे फंड्स आपको मिल जाएंगे। एक अच्छी थीम आप अपने सेलेक्ट करके, जैसे कि एनर्जी सेक्टर में आप निवेश कर सकते हैं, आप बहुत सारे सेक्टर्स हैं उनमें निवेश कर सकते हैं, जैसे कि मैन्युफैक्चरिंग का सेक्टर है उसमें आप निवेश कर सकते हैं, वो काफ़ी सारे सेक्टर्स को कवर करता है। इस तरह से पोर्टफोलियो बनाएंगे तो आप एक सही पोर्टफोलियो बनाकर अपने लिए पंद्रह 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 का जो थंब रूल है इसको आप प्रॉपर कर पाएंगे और एक करोड़ रुपए से ज़्यादा की रकम आप पंद्रह साल में यहाँ से जनरेट कर सकते हैं। बस पोर्टफोलियो बैलेंस बनाइएगा, पोर्टफोलियो बनाने में दिक्कत आती है, आप मुझे फिर से कमेंट कीजिएगा, हम लोग डिस्कस कर सकते हैं थोड़ा सा पोर्टफोलियो किस तरह से बनाया जा सकता है। और इसके कोई चार्जेस भी नहीं है हमारे चैनल पर, ये तो बिल्कुल आप लोगों के लिए फ्री है। बस डिस्कशन हम लोग करेंगे और आपको थोड़ा सा आइडिया हम लोग अपनी तरफ से दे सकते हैं। रिकमेंड नहीं कर सकते, सिर्फ आपको एजुकेट कर सकते हैं, सिर्फ आपको समझा सकते हैं कि सर इतना स्मॉल कैप रख सकते हैं आप, इतना मिड कैप रख सकते हैं, क्योंकि हम आपको रिकमेंड नहीं कर सकते क्योंकि हम आपके फाइनेंशियल एडवाइज़र नहीं हैं। लेकिन हाँ, हम आपको एजुकेट कर सकते हैं, चीज़ों के बारे में समझा ज़रूर आपको सकते हैं। तो दोस्तों यही आज की वीडियो का टॉपिक था, कुछ कमेंट्स थे जो आप लोगों के लिए मैंने यहाँ पिक किए थे। उम्मीद करता हूँ कि सभी को डाउट काफ़ी हद तक क्लियर हुए होंगे। बाकी दोस्तों रिकमेंडेशन नहीं है, केवल educational पर्पस वीडियो आप लोगों के लिए बनाई गई है, क्योंकि mutual fund का जो भी निवेश है बाजार जोखिमों के अधीन होता है। बाकी वीडियो पसंद आई हो लाइक शेयर आप ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल पर अगर आप नए हैं इसको भी सब्सक्राइब आप ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद।